नमस्कार दोस्तों पुजा डिजैंसन स्टिचिंग में आपका बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो में हम यह सिफोन साडी का ब्लाउज है देखिए इस तरीके से इसमें वर्क हुआ है मोतियों का तो इसकी फुल कटिंग यहां पर देखेंगे 35 साइज का यह ब्लाउज ह इस तरीके का जो फैब्रिक होता है यह ब्लाउज होता है उसमें किस तरीके से कटिंग करें वो यहां पर हम देखेंगे तो यह देखिए इस तरीके से इसकी स्लीव है कस्टमर ने लंबा ही जादा लिखवाई है बट में यहां पर जितनी हमारी स्लीव होगी उतनी हम कटिं सीना 35 कमर 30 बाजू की लंबाई हम यहाँ पर तक्स पॉंट जो दश इंच पर है और एपक्स टुएपक्स यहां पर रहेगा 7.5 इंच यह देखिए अच्छे से लाइनिंग को सैट कर लिया है और नीचे एक स्टेट लाइन बनाएंगे सीधी लाइन बिल्कुल इससे जो भी छोटा बड़ा फैबरिक है उसको कट कर देंगे यह देखिए पहले हम बैक पार्ट की कटिंग करें याँ पर और फ्रंट ओपन हमारा यह ब्लाउज रहेगा बहुत अच्छे से मैं एक्स पेन करने वाली हूँ किस तरीके से कटिंग करते हैं 35 साइज की इससे मैथर सेम रहेगा किसी भी साइज के आप कटिंग कर सकते हैं तो यह देखिए शोल्डर लाइन पर हमने यहाँ पर थीजगह निशान लगा लिये 14 इंश तैयार है तो एक इंश बढ़ा कर मैंने यहाँ पर लिया है ूस तरीकaden इंश और इस तरीके से देखिए सीधी लाइन हम शोल्डर लाइन 시대 पर बना लेंगे अब हमें शोल्डर रखना है डीप नेक के अकॉर्डिंग तो पांच इंच मैं यहाँ पर रखूँगी शोल्डर दो जगे निशान लगाए ताकि बिल्कुल स्ट्रेट लाइन आपकी यहाँ पर आए और यह देखिए सवाब पांच इंच पर मैं निशान लगाऊंगी आर मोल के लिए इस तरीके से सवाब पांच इंच पर अब हम इस लाइन को भी बिल्कुल सीधा कर देंगे सीने का चौधा भाग मैं यहाँ पर लूँगी तो 35 इंच है तो 9 में भी हम 2 पॉइंट कम लेंगे यहाँ पर तो इस तरीके से मैंने निशान लगा लिया है डीप नेक है कोई लूजिंग हमें यहाँ पर नहीं रखनी है इस बात का ध्यान लखें बैक पार्ट है और बैक पार्ट में जो डीप नेक में क्या चीज हमें शोल्डर पर आर्मोल पर चेंजिस करनी होती है वो ध्यान से देखिए हाफ हमने कर लिया है आर्मोल को यहां से और सिर्फ एक इंच की हम यहाँ पर गहराई लगाएंगे क्योंकि हमारा नेक बहुत डीप है साड़ेक गहरा इंच तो अल्रेडी यह बहुत फैलेगा जब बनेगा तो इसलिए मैं यहाँ पर सिर्फ एक इंच की गहराई लगाऊंगे आर्मोल पर बैक पार्ट में यह देखिए 30 से 38 साइज तक आप यहाँ पर एक इंच की गहराई लगाएं डीप नेक के लिए मैं आपको यहाँ पर बतारी हूं कि हमें एक इंच की गहराई लगानी होती है अगर आपका नेक बैक साइड में 9 इंच तक है 9 इंच से जादा है तो आपको इतनी यहाँ पर गहराई लगानी है यह देखिए इस तरीके से आर्मोल की गोलाई को ड्रॉ कर लेंगे अब हम कमर पर यहाँ पर निशान लगाएंगे तो बैक पार्ट में मैं यहाँ पर कोई टक्स नहीं बनाने वाली हूं बिलकुल हम इसको स्ट्रेट बनाएंगे कस्टमर की डिमांड पर की बैक साइड हों मेरी कोई टक्स नीची है मुझे इसलिए देखिए मैंने जितना कमर का चौथा भागे साड़े साथ इंच और दो इंच यहाँ पर एक्स्ट्रा लिया है और नीचे से इस तरीके से तिर्छी लाइन बनाएंगे हाफ इंच कमर की साइड इससे कहें कि एक साइड से लटकता नहीं बलाउच फिटिंग में भी बहुत अच्छा आता है और सवाद दो इंच पर मैं यहाँ पर नेकी गहराई लगाऊंगे धाई इंच पर जब से लेंगे तो धाई इंच हमारी तयार रहेगी और यह देखिए जो गैराई हम रख रहे हैं साड़े गैरा इंच और नीचे से मैं इसको ब्रॉड रख रहे हूं साड़े तीन इंच पर निशान लगाई हूं इस तरीक से डीप नेग राउंड नेग में हम बनाएंगे तो इसकी फिटिंग बहुत अच्छे आती है अगर नीचे से आप जो बॉक्स रेडी है उसी में भी लाइन बनाकर इसको अच्छे से राउंड में बना लें तो तब यह काफी इसकी चोड़ाई नीचे से काफी हो जाती है यह देखिए मैंने इसको अलका सा और यहां पर सेफ दिए और यहां से हाफ इंच पर यह देखिए शोल्डर हम नेक कि साइड इसको डाउन करेंगे क्योंकि डीप नेक में हम इसी तरीके से करते हैं अभी देखिए इसकी कटिंग कर लेंगे जहां-जहां हमने मार्किंग किये मार्किंग जो लाइन पर मार्किंग करते हैं उसके अंदर से आपको कभी कटिंग नहीं करनी चीए किसी भी कोई भी आप कपड़ा से लें तो कटिंग बिल्कुल उसकी बाहर-बाहर हमें करनी होती है बिल्कुल उसकी बॉर्डर लाइन पर और यह देखिए जो हमने यहाँ पर shoulder down किया है उसको भी cut कर लेंगे कुछ इस तरीके से तो back part की cutting हो गई है front part cut करेंगे तो front part के लिए देखिए मैंने fabric को अपनी दरफ खुला हुआ रखा है और यहाँ पर हम हुकाई की पट्टी के लिए margin छोड़ेंगे front open है मारा blouse इस तरीके से half half inch आप सीधी line बना दे और इसमें जो किनारी आती है हमारी उसको मैंने पहले ही cut कर दिया है यह देखिए और यहाँ से एक बिल्कुल सीधी line बनाएंगे इसके उपर हमें shoulder line लेनी है यह देखिए क्योंकि इसकी side में थोड़ा कपड़ा कम है तो हमारा पूरा जो सीने का चोथाबा वहां तक cover नहीं हो पाएगा अभी देखिए मैंने इस तरीके से निशान बना दिये shoulder line हम यहाँ पर बना रहे हैं 5 inch जैसे हमने back side रखी थी सेम वह हमें यहाँ पर रखनी है और यहाँ पर भी मैं 5 inch पर निशान लगाँगी तो front part में हमें क्या change करना होता है वह आगे देखिए आप यह देखिए मैंने सवा 5 inch पर निशान लगाया है और इसको भी बिल्कुल सीधर करेंगे बिल्कुल आपको blouse में एक एक point का ध्यान रखना होता है point में ही आपका blouse tight हो जाता है डिला हो जाता है तो blouse में बहुत एक point fitting में बहुत ज़्यादा मायने रखता है इसलिए cutting करते हो ते इंच जीजों का बहुत ध्यान रखें अभी देखिए यह front part है अब हाफ इंच अंदर के साथ निशान लगाऊंगी उपर हमारा पांच इंच शोल्डर ने नीचे हमारा यहाँ पर यह देखिए साड़े चार इंच रह गया और यहाँ पर एक इंच की गूलाई लगाऊंगी देखिए front part में और अभी देखिए हमने बैक पार्ट रखा था सीने का चौथा बाग नो में दो पॉइंट कम और यहाँ पर हमें नो में दो पॉइंट ज्यादा रखना है क्योंकि front part में एक टक्स आती हमारी आर मोल की साइड तो उसमें भी हमारा कपड़ा कवर होता है तो वो भी हमें यहाँ पर लेके चलना है और सवा दो इंच पर नेक की चोड़ाई का निशान लगाऊंगी और साड़े साथ इंच हम यहाँ पर लगाएंगे नेक की गहराई का फ्रंट नेक की गहराई का इस्टिचिंग भी आप जरूर देखिए पुरा ब्लाउज बन जाए तो फिटिंग आप देखना उसकी बहुत अच्छे से आएगी यह देखिए और मैं यहाँ पर नीचे से मैंने इसको हलका सा चोड़ा रखा है आप चाहें तो सेम उपड जितना नीचे भी रख सकते हैं डीप नेक में अगर हम नीचे से भी थोड़ा सा इसको चोड़ा ही रखते हैं तो अच्छी से फिटिंग में आता है हमने याँ पर साढ़े-दस इंच पर दस इंच है तो हाफ इंच शोलडर में जाएगा और एक टक्स पर नीच अमने तीन इंच पर निशान लगाए है वो हमारा belt joint वाली line है तो tux हमारी जो main tux रहेगी वो यहाँ पर 1.5 inch की तयार जाएगी 1.5 inch belt में चला जाएगा तो इस तरीके से आप जो tux की लंबाई है मैं यहाँ पर 1.5 inch रखूँगी और यहाँ पर देखिए मैं 3 inch पर निशान लगाँगी यह chest की साब से निशान लगाते हैं हम यहाँ पर और यह 1.5 inch चलाए main tux की और उपर इस तरीके से सीधी line बना देंगे तो यह जो हमारी उपर point आया है यह point tux point हमारा main point तो इसी point से हम बाके की जो dart है उनको draw करेंगे तो 1.5 inch पर निशान लगाएंगे यहाँ पर 2 inch पर निशान लगाएंगे आर्मोल की साइड पर और इस तरीके से यह देखिए अब इन पर हम tux को draw कर देंगे कितनी कितनी हमें यहाँ पर tux लेनी है main tux हमारी यहाँ पर 1.5 inch की बनाई हमने और यह side वाली है यह हमारी पकड़के और सिलाई लगाने है तो जब मैं सिलाई करूँगी तब आपको दिखाऊंगे कि किस तरीके से हमें tux को अच्छे से पकड़के और सिलाई लगाने होती है इस तरीके से 4 tux हमने यहाँ पर बना दिये यहाँ पर कमर का चौता भाग 5.5 इंच में टक्स की जो चौड़ाई रखी उसको ले लेंगे 2 इंच एक्स्ट्रा स्लाई मार्जिन का तो इस तरीके से कम्प्लीट मार्किंग कर लिए यह देखिए इस तरीके से और यहाँ पर जैसे हमने बैक पार्ट में रखा था सेम उसी तरीके से तिर्चे लाइन ड्रॉ करेंगे 1.5 इंच की इससे फिटिंग बहुत अच्छी आती है बिल्कुल ब्लाउज की और नीचे से साइड से लटकता भी नहीं है और एक इंच पर हम जो बैल्ट की यह देखिए सेफ यहां पर देंगे तो इसमें हमारा बैल्ट अटेच होगा नीचे से हलका सा राउंड डालना है हमें में डाट पर यह देखिए इस तरीके जब इसको इस तरीके से जोडेंगे तो यह नीचे की साइड अल्रेडी जोग जाएगा पार्ट जहां हमने कम किया है और यह देखिए इस तरीके से इसकी मार्किंग कमप्लिट हो जाती है कटिंग करेंगे देखिए और बैल्ट में यहां पर उपर जो हमारा कपड़ा इसमें बच रहा है देखिए इसी से हम कट कर लेंगे तो यह हमारा काफी है बैल्ट के लिए अगर कम कपड़ा रहता है आपका उपर तो आप डारेक्ट इसके साथ नीचे भी बैल्ट निकाल सकते हैं मैंने कई वीडियो में शेर किया है कि नीचे से किस तरीके से बैल्ट निकालते हैं अगर बेल्ट अलग जगह से निकाले में प्रॉब्लम आती है तो आप जस्ट इसके जहां से हमने बेल्ट के लाइन ड्रो की थी उसके नीचे से हम बेल्ट भी साथ के साथ निकाल लेंगे अब ये देखी दूसरे पार्ट को इस तरीके से रख देंगे बहुत आसान तरीका है और सेम मार्किंग दूसरी साइड भी याँ पर हो जाएगी आपको कोई भी ट्रैस वगरा अलग से करने के आप शकता नहीं है सेम यहाँ पर मार्किंग इस तरीके से अप चौक से थोड़ा सा गहरा कर लें और बहुत जल्दी फटा-फट से यह मार्किंग यहाँ पर बन जाती है तो यह देखिए चारो टक्स सेम जो सी एक साइड थी वैसी दूसरी साइड भी हमारी यहाँ पर बन गी इस तरीके से रख लें देखिए यह जो में डाट है अच्छे से हमारी मैच कर रही है और अब हमें यहाँ पर बेल्ट की कटिंग करनी है तो यह देखिए यह मेरा यहाँ से कपड़ा बचा हुआ है तो डबल में है बेल्ट की कटिंग करेंगे तो बेल्ट में यहाँ पर अभी चारेंच पर निशान लगा रही हूँ नीचे से हम इसी कपड़े में इसको फोल्ड भी करेंगे अलग से मैं पट्टी नहीं लगाँगी यहाँ पर क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट फैब्रिक है तो अंदर से को स तरी के से अमें नहीं कट करना इस法 का द्यान रखें静्युक्य जितने के वह वापस यहांपर यहाँ पर यहाँ पर कंपनाए नो कि देखें आहीं कि अंवरत्य औरフंट ने को यही लाइन से मैं अ छैख पर यहांफिक बिल्कुल बराबर आगई है थोड़ बहुत एक्स्ट्रा ही है कम नहीं इस देखे अब हम स्लीव की कटिंग करेंगे तो स्लीव की कटिंग किस तरीक से कर नहीं है पहले मैन फैबरिक की स्लीव को मेजर करेंगे अगर आपका इस तरीक एका बलाऊ जय तो यह देखिए यहां पर 6.5 इंच आ रहा है तो हमारी स्लाइब में भी जाएगा तो 5.5 इंच की हम स्लीव यहां पर रेडी रखेंगे 5.5 इंच की लंबाई भी ठीक रहती है तो यह देखिए नीचे से कट कर लेंगे बराबर कर लेंगे फैब्रीक को फोर फोल्ड यह फैब्रीक है यह देखिए दोनों आस दिन हम साथी कट करेंगे तो 6.5 इंच पर मैं निशान लगाऊंगी एक इंच एक्स्टा रख रही हूं साड़े 5 इंच तयार रहे जाएगी और इस तरीके से सीधी लाइन हम बना लेंगे और नीचे से जो मुड़े की गहराई हम लगाएंगे यह देखिए कैप आइट पर वहाँ पर मैं यहाँ पर सवा तीन इंच पर निशान लगा रही हूं तीन पर भी आप लगा सकते यह देखिए इस तरीके से अब हमें क्या करना है बैक आर मोल को मेजर करना है तो 8 इंच मेरा फिटिंग पॉइंट पर दो इंच एक्स्टा रखना है हमें आपको यहाँ पर साड़े साथ साड़े आठ सावाट कितना भी आ सकता है जो आर मोल वह सभी का मेजर्मेंट अलग होता है यह देखिए और दो इंच में आप एक्स्टा रखोंगी तो आर मोल जब काटें बाजू का तो बैक आर मोल को आप जरूर मेजर कर लें या तो आप डायरेक गोलाई लगा लें बटागा आपको प्रॉब्लम आती है साथ दिन में गोलाई लगाने के तो देखिए पहले इस तरीके से स्ट्रेट लाइन बना लें फिटिंग पॉइंट से अब इसको हाफ कर लें बहुत आसान सा तरीका है और अब यह देखिए इसको इस तरीके से पहले गहराई लगा के नीचे से घुमा दे तो यह तो हमारे फ्रंट का हो जाएगा यह देखिए इस तरीके से और अब बैक के लिए क्या करना है उपर से लाते हुए यह देखिए यह फ्रंट का हो गया और यहां से इस तरीके से ले जाएगे तो यह हमारा बैक का हो गया इस तरीके से स्लीव की मार्किंग भी हो जाती है हमारी तो कट कर लेंगे इसको भी यह बैक पार्ट है यह फ्रंट पार्ट है गोलाई यहां पर शाड़े पांच इंच रखूंगी मैं आस्तिन की यह देखी और दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए रखा है लाइन बनाते हुए स्लीव की कटिंग कर लेंगे जैसे जैसे हमने मार्किंग किया उसी पर हमें कटिंग याँ पर कर लेनी है यह देखी तो जो ब्लाउज हमारा उसका फ्रंट पार्ट बैक पार्ट और स्लीव की कटिंग हो गई है अब जो मैं फैब्रिक पर कैसे कटिंग करनी है वो मापको स्लीव याँ पर बताऊंगी और सेम पैटन रहेगा जैसे स्लीव कट करेंगे वैसे हमें आगे पिछे के पार्ट कट करने हैं इसमें तो यह देखी यह हमारा ब्लाउज का पार्ट है तो आस तिन में अच्छे से इसमें इस तरीके से रख लिए और इनको रखके पिल लगा के और कट कर लेंगे देखी और बैक पार्ट को भी अच्छे से पूरा फैला क के और जो हमारा बैक पार्ट था लाइनिंग का उसको रख लेंगे और जो फ्रंट पार्ट है उसमें कोई एम रोडि वगर नहीं तो उसको आप डबल फॉल करके दोनों पार्ट एक साथ कट कर लें तो देखिए वीडियो हमारी यहां पर कटिंग की कम्प्लेट हो जाती है ज सब्सक्राइक वाचिन है और जा नहीं दोच्ट़ाएक चाहिए फिसमें आता लेंगे इखिए यह दोया है यहां पार्ट प्रम मेंटाएक सब्सक्राइब का दूस्थ